आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ सुपर टेस्टी कटहल की सब्ज़ी की रेसिपी, जिसके आगे मटन चिकन की रेसिपी भी आपको फेल लगेगी। ये इतना टेस्टी बनकर तैयार होता है। तो चलिए आज की रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिया है cooker और उसमें मैं डाल दे रही हूँ दो चम्मच मस्टर्ड oil. और कटहल की सब्ज़ी हम मस्टर्ड oil में ही बनाएंगे, बाकी जो आप कुकिंग oil यूज़ करते हैं आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अच्छे से हीट हो जाने के बाद मैं डालूंगी एक बड़ी इलायची, दो तेज़पत्ता, एक छोटा टुकड़ा मैं दालचीनी का डाल रही हूँ, थोड़ा सा क्रैकल होने देते हैं। और फिर यहाँ पे डालेंगे एक बड़े साइज का प्याज, जिसे मैंने इस तरह से लंबे स्लाइसेस में कट किया है। प्याज को हमें अच्छे से ही सुनहरा होने तक फ्राई करना है। तो यहाँ पे आप ना कटहल को पहले से भी उगा उबाल कर बना सकते हैं, अलग से आप उसे उबालें और फिर फ्राई करके बनाएं। तो मैं इसे एक ही पोट में बना रही हूँ, इससे मेहनत भी थोड़ा कम होगा, टाइम का भी बचत होगा और फटाफट से बनकर तैयार भी हो जाएगा। तो देखिए प्याज हमारा यहाँ पे बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है और यहाँ पे हमें इसे अच्छे से ही सुनहरा करके फ्राई करना है। तो इस देखिए प्याज हमारा फ्राई हो चुका है, इसे हमें बहुत ज़्यादा नहीं जलाना है। और अब मैं यहाँ पे ले रही हूँ एक प्याज, एक टमाटर, हरी मिर्च, अदरक लहसुन का पेस्ट। और मैंने यहाँ पे प्याज फ्राई करते समय कम डाला है क्योंकि मैंने प्याज का पेस्ट भी बनाया था, इसीलिए, ताकि जो हमारी ग्रेवी है ना वो थोड़ी गाढ़ी हो जाएगी। तो अब इसी के साथ हम डालेंगे थोड़े से सूखे मसाले। तो मैं डाल रही हूँ एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक चौथाई चम्मच मैं डाल रही हूँ जीरा पाउडर, एक चम्मच डालेंगे धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच डालेंगे काली मिर्च का पाउडर, एक चम्मच भर के मैं यहाँ पे डाल रही हूँ Kitchen King masala. साथ में डालेंगे एक चम्मच Kashmiri red chilli powder, जिससे कलर हमारी सब्जी का बहुत ही अच्छा आएगा, ये तीखा कम होता है। चलिए मसालों मसालों को और टमाटर को हम अच्छे से ही भून लेते हैं oil सेपरेट होने तक। और यहाँ पे देखिए मसाला हमारा बहुत ही अच्छे से भुन गया है, oil साइड से सेपरेट होने लगा है। तो अब इसी स्टेज पर हमें डालना है कटहल। तो मैंने यहाँ पे इस तरह से कटहल को छोटे छोटे पीसेज में कट किया है और साथ में मैं यहाँ पे एक मीडियम साइज का आलू डाल रही हूँ और ये मैं यहाँ पे सारा डाल दे रही हूँ। मैंने इसे अच्छे से धो करके और फिर लिया है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन प्रेस करें मेरी वीडियो देखने। तो यहाँ पे मैंने सारा कटहल और आलू डाल दिया है और अब हमें इसे मसालों के साथ अच्छे से ही 10 से 15 मिनट के लिए भून लेना है धीमी आंच पर। थोड़ी देर के थोड़ी थोड़ी देर पर आप इसे चलाते रहें इस तरह से। हो सके तो आप इसे थोड़ा थोड़ा कवर कर दें और अच्छे से हमें इसे भून लेना है। जिस तरह हम मटन या चिकन बनाकर मसालों के साथ भूनते हैं ना, बिल्कुल उसी तरीके से हमें इसे 10 से 12 मिनट अच्छे से ही चलाते हुए भून लेना है धीमी आंच पर, ताकि ये नीचे जले भी नहीं और अच्छे से मसालों के साथ इसकी भुनाई भी हो जाए। तो चलिए अब इसी स्टेज पर हमें डालना है पानी। तो मैं यहाँ पे पानी डाल रही हूँ। तो मैं यहाँ पे इसकी ग्रेवी बहुत ज़्यादा नहीं रख रही हूँ, बिल्कुल ठीक रहेगी इसकी ग्रेवी, इसी हिसाब से मैं यहाँ पे पानी डाल रही हूँ। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे क्योंकि हमने नमक नहीं डाला था। साथ में डालेंगे एक चौथाई चम्मच garam masala. चलिए नमक और मसाले को मिक्स कर देते हैं और उसके बाद हम इसे ढक कर मीडियम फ्लेम पर तीन सीटी लगा लेंगे।
तो बीच में आप एक बार सीटी खोल के चेक भी कर सकते हैं। तो ये कटहल पे डिपेंड करता है कि आपका कटहल किस प्रकार का है। तो मैं यहाँ पे इसे कवर कर दे रही हूँ और इसे मैं मीडियम फ्लेम पर तीन सीटी लगा ले रही हूँ। तो देखिए यहाँ पे तीन सीटी लग गया है, cooker का प्रेशर खुद से रिलीज हो गया है। तो चलिए ढक्कन हटाकर इसे चेक करते हैं। तो यहाँ पे देखिए सब्जी देख रहे हैं ना कितना डिलीशियस बनकर तैयार हुआ है और बहुत ही टेस्टी लगा था फ्रेंड्स। आप एक बार इस तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बेहद पसंद आएगा। तो थोड़ा सा मैं यहाँ पे धनिया के पत्ते से गार्निश कर दे रही हूँ और यहाँ पे मैं आपको दिखा रही हूँ कि कटहल और आलू कितने अच्छे से हमारा सॉफ्ट हो चुका है। तो उम्मीद है फ्रेंड्स आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। तो प्लीज़ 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 वीडियो को लाइक करें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मेरी वीडियो देखते रहने के लिए नोटिफिकेशन बेल को क्लिक करें। तो चलिए मैं यहाँ पे इसे एक बार मिक्स कर ले रही हूँ और यहाँ पे देखिए आलू और ये कटहल कितने अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। मैं यहाँ पे आपको चेक करके दिखा रही हूँ। तो चलिए फटाफट से इसे सर्व कर लेते हैं। और आप इसे ना रोटी के भी साथ एंजॉय कर सकते हैं, चावल के भी साथ एंजॉय कर सकते हैं। ये काफ़ी टेस्टी लगेगा खाने में और इसके टेस्ट के आगे मटन चिकन खाना तो आप भूल ही जाएंगे। आप एक बार इस तरीके से ज़रूर बनाकर देखिएगा, ये आपको बेहद पसंद आएगा। तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको रेसिपी कैसी लगी। उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए tata, bye bye, take care.